दोस्तो अब नए यूटूबर अपने सस्काइबर को हाइड नहीं कर सकते क्योंकि यूटूब को और से 2-3 अपडेट ऐसा आया है जो पुरे न्यूटूबर के नाक में दम करके रखा है और कुछ अपडेट आच्छा है और कुछ अपडेट नए के टेटर्स के लिए बहुत ही बूरा है तो भाई अगर आप भी यूटूबर वीडियो बनाते हो तो आपको भी इस अपडेट के बारे में पाता होना चाहिए तो लिए जान लेते हैं कि आखिर कौन-कौन सा अपडेट आया है यूटूब को और से तो शुरू करते हैं ठर्ड अपडेट से तो भाई किषी दूसरे के वीडियो के कॉमेंट में जा कर अपने वीडियो के लिंक को शेयर करते थे तो भाई यह आप यह जो अपडेट है भाई आप आप ऐसा कुछा नहीं कर सकते हो तो भाई यह चैश्वना देफो क्या चैज का इंप्रूप किया गया है क्योंकि पहले आप लोग अपने वीडियो को लिंक कोमेंट में जाकर सेयर करते थे वहाँ पे जो है कुछ गाली देते थे किसी क्रिटेटर्स के वीडियो के कोमेंट में जाकर तो भीया अगर अब आप किसी भी वीडियो के कोमेंट में जाकर अगर वहां पुपने वीडियों को लिंक को share करते हो या कुछ गलत वर्ट का इस्तमाल करते हो कुछ spam कर रहे हो तो भाई या ओ जितना भी आप जो comment करोगे उसको जो है YouTube जो है hide करके रखेगा उसको publish करेगा ही नहीं तो यह जो है बहुत ही बड़ा अपडेट आया है YouTube को और से और यह वाल अपडेट मेरों को बहुत ही पसंद आया क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो कि comment में आकर और भाई या ऐसा ऐसा link को share करते हैं जिसमे टैब करते हैं आपका चैनल hack हो जाएगा या hack हो जाता है तो मेरों को यह वाल अपडेट जो हाना मेरों को बहुत ही पसंद आया अब जान लेते हैं second update के बारे में आप सब जानते हो कि भाईया आपका community tab क्या मिलता है जब आपका 500 subscriber आप complete कर लेते हो आपके चनल भी 500 subscriber जब पूरा हो जाता है भाईया तो आपको apply करना पड़ता है community tab के लिए और भाईया जैसे भी आपका community tab मिलता है भाईया तो आप क्या करते हो भाईया कि आप community post करके अपने family से अपने subscriber से आप continue connection बनाये रखते हो तो भाईया यहाँ पर होता है क्या है इसमें क्या change लाया गया है भाईया community post में पहले क्या था कि अगर आप को भी post अगर आप करते थे तो भाईया ओ जो है न हमिस्था के लिए वहाँ पर fix रहता था हमिस्था के लिए वहाँ पर upload रहता था लेकिन भाईया अब क्या है कि अब उसमें ऐसा update आ गया है कि अगर आप community post करोगे अगर आप चाते हो कि मेरा जो community post है वो 24 घंडे के अंदर में automatic delete हो जाए या hide हो जाए तो भाईया अब आप जब भी अपने post को अगर आप community time में post करते हो तो भाईया वहाँ पर आपको random तरीका साब को select करना परेगा आप उसको choose कर सकते हो कि 24 घंडा में आपका status जो है hide हो जाएगा दोस्तों इसको कर दिया गया है facebook और whatsapp जाएसा क्योंकि आप whatsapp जो status लगाते हो वो 24 hours के बाद में automatic जो है whatsapp के status होता है वो जो है hide हो जाता है delete हो जाता है और भी या community tab जो है भाईया कुछ इस तरह से ही हो चुका है अब जो है आप कोई भी post करोगे तो भाईया उसको आप select कर सकते हो कि 24 घंडे के बाद में आपका hide हो जाएगा या delete हो जाएगा तो इस तरह से जो है भाईया आप वहाँ से select करके अपने post को post कर सकते हो और community tab में कुछ और improve किये गया है लेकिन हम इस पर हम बात नहीं करेंगे because next video में हम उस पर हम बात करेंगे क्योंकि छोटा मोड़ा जो है improve किया गया है और अब हम जाल लेते हैं अपने first update के बारे जिसे कि दुस्तों आप सब को बता है कि जो भी नी यूटुबर राते हैं जिनके पास में subscriber कम होता है वह करते क्य है घाए था अपने subscriber को hide करके रखते है छुपा कर रखते हैं लिटें लेकिन यह जो आपडेट आया है अब अपने subscriber को आप hide करके नहीं रख सकते हो चुपा के नहीं रख सकते हो अगर आप अपने subscriber को hide करके रखे हो या चुपा कर रखे हो तो भीया अब जो है बहुत ही मेरों को बूरा लगा किमकि बहुत सारे भाई का subscriber कम है और लोग अपने subscriber को चुपा करके रखते हैं विकोज ऐसा अपडेट आगया कि अब जो आपका subscriber जो था जो आप चुपा करके रखे थे हाई करके रखे थे वो आपका जो है न सो करेगा जो भी audience जो भी आपके वीडियो को कोई प्ले करके देखता है तो उनको आपका subscriber पर दिखेगा कि आपके चैनल पर कितना subscriber है और आपके वीडियो को बूरा लगा नहीं तो बाकि दोनों जो आपडेट था मेरों को बहुत ही अच्छा लगा आपके वीडियो को आपके चैनल पर दोनों को सच्क्राइब के वी लाइक प्रेस करें तो डिए नवी दो सब्सक्राइब हैं तो यह और बंदे मातर कि